आज हम चटपटा नाश्ता बनाएंगे जो हेल्दी भी होगा। गेहूं के आटे और आलू से बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। नमस्ते दोस्तों, Savita ka kitchen में आपका स्वागत है। मिक्सिंग बाउल में एक कप आटा ले लेते हैं और आधा चम्मच अजवाइन ले लिए हैं। अजवाइन पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं। काली मिर्च का पाउडर डाल देते हैं। काली मिर्च को आप कूट करके भी डाल सकते हैं। कलर के लिए हल्दी का पाउडर डाल देते हैं और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि मसाले और नमक जो है आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब आती है मोयन की बारी। तो मोयन से नाश्ता जो है बहुत ही खस्ता बनता है। तो दो चम्मच हम घी डाल देते हैं। घी या तेल कुछ भी आप डाल सकते हैं और इन सभी को अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। हाथों को प्रेस करके अच्छे से मिक्स करना है ताकि घी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे मुट्ठी बांधने पर अच्छे से बंधा जा रहा है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके सख्त आटा गूँथेंगे। सख्त आटा गूँथने से नाश्ता जो है खस्ता बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस आटे को हमने गूँथ लिया है। अब इसे हम थोड़ा देर के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक हम एक मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो मसाले की तैयारी करने के लिए यहाँ पर हम एक पैन को गरम कर लेते हैं। उसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देते हैं, एक चम्मच धनिया और एक चम्मच हम इसमें काली मिर्च डाल देते हैं। टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। काली मिर्च जो है तीखा का काम करता है और एक चम्मच इसमें सौंफ डाल देते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से हम भून लेते हैं। मसालों का धीरे-धीरे कलर चेंज हो गया है। गैस को हम बंद कर देंगे। इसे ठंडा करके मिक्सी में पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने उबले हुए आलू लिए है। आलू को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे बिल्कुल इस तरीके से। अब इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं। कलर के लिए हल्दी का पाउडर डाल देते हैं, गरम मसाला डाल देते हैं, लाल मिर्च पाउडर। जो मसाले हमने भुना था उसे हमने मिक्सी जार में पीस लिया है, दरदरा हमने पीसा है। अब इसमें हम हरी मिर्च डाल देते हैं, तीखा टेस्ट के हिसाब से कर लीजिएगा। हरी कटी धनिया पत्ती डाल देते हैं, एक नींबू का रस निचोड़ करके डाल देते हैं, टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और इन सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आती है आटे की बारी। आटे को थोड़ा देर मसल लेते हैं और मसलने के बाद इसमें हम दो लोई तोड़ लेते हैं। बिल्कुल इस तरीके से दोनों बराबर भाग में हम तोड़ेंगे। इस आटे की हम लोई बना लेते हैं बिल्कुल इस तरीके से। और इसे अब हम बेल लेते हैं। हाथों से पहले हम चिपटा कर लेते हैं। दोनों लोइयों को चिपटा करके हम तैयार कर लेते हैं। और इसमें हम सूखा आटा लपेट करके इसे हम बेल लेते हैं। सूखा आटा लपेटने से यह होता है कि ये चिपकता नहीं है। एक ही बार सूखा आटा लपेटेंगे। मोयन इसमें हमने डाला है तो उसकी वजह से भी ये नहीं चिपकेंगे। तो अच्छे से हमने इसे बेल लिया है, बिल्कुल हमने पतला बेला है। एक को हमने बेल लिया है। अब इसे हम एक थाली में हटा देते हैं और जो दूसरा लोई है उसे भी बेल करके हम तैयार कर लेंगे।
इसे भी हमने बेल करके तैयार कर लिया है। यहाँ पर हमने टोमेटो सॉस और ग्रीन चिल्ली सॉस लिए हैं। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे फैला देते हैं रोटी पर बिल्कुल इस तरीके से, और मसाले डाल करके इसे भी हम फैला देते हैं। इसे आप चम्मच से या फिर हाथों से भी फैला सकते हैं। तो इसे हमने अच्छे से फैला दिया है और जो सॉस बचा हुआ है ऊपर से हम इसे डाल देते हैं। सॉस के जगह पर आप हरी चटनी भी डाल सकते हैं। इसे फैलाने के बाद जो हमने दूसरा रोटी तैयार किया था उसे भी हम इस पर डाल देते हैं और किनारे की तरफ से अच्छे से इसे हम चिपका देते हैं बिल्कुल इस तरीके से, ताकि ये खुले नहीं। थोड़ा सा इसे हम बेल लेते हैं ताकि ये बराबर हो जाए। इसे हमने बेल लिया है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। आप इसका जैसा भी शेप देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल इस तरीके से इसे काट लिया है। अब इसे हम उठा लेते हैं प्लेट में। इसे स्पैचुला से उठा करके प्लेट में रखते जाएंगे। तो इन सभी को हमने उठा लिया है और यहाँ पर हमने मैदे का घोल लिया है। सिर्फ नमक और पानी डाल करके इसे हमने अच्छे से घोल लिया है। मैदे की घोल से ऊपर से ये कोटिंग हो जाता है। एक एक करके डाल देते हैं और इसे हम छन्नी से निकाल लेते हैं। छन्नी या छनौटा ले लीजिए, इसे हम छनौटा बोलते हैं। गरम तेल में इसे हम डाल देते हैं। तेल हमने रिफाइंड कर लिया है। अब इसे हम अलट पलट करके तल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो गया है। ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइएगा कि बना कैसा है। सभी को हमने बना करके तैयार कर लिया है। ये खाने के लिए रेडी है। फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर करने के साथ साथ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।